हेलो जी नमस्ते, छत्तीसगढ़ रोजगार न्यूज़ में आपका स्वागत है। मैं हूं विजय चौहान और आपके लिए लेकर के आ गए हैं एक नई भर्ती। केंद्रीय विद्यालय raipur के अंतर्गत यहां पर एक नई भर्ती के लिए नोटिफिकेशन जारी किया गया है। केंद्रीय विद्यालय raipur में अंशकालीन संविदा शिक्षकों की भर्ती के लिए नोटिफिकेशन जारी किया गया है। बता दें, अंशकालीन संविदा शिक्षकों की भर्ती की जाएगी, जिसमें PGT, TGT और prt शिक्षकों की भर्ती की जाएगी। तो जो भी अभ्यर्थी इस पद के लिए आवेदन प्रस्तुत करना चाहते हैं, अंशकालीन संविदा शिक्षकों की भर्ती की जाएगी केंद्रीय विद्यालय raipur के अंतर्गत। केंद्रीय विद्यालय के अंतर्गत यहाँ पर भर्ती निकाली गई है, जिसमें जो भी भर्ती होगी साक्षात्कार के आधार पर किया जाएगा, अर्थात सीधी भर्ती ली जाएगी, किसी तरह का कोई एग्जाम नहीं लिया जाएगा। अंशकालीन संविदा शिक्षकों की भर्ती के लिए ऑल ओवर chhattisgarh से मेल और फीमेल दोनों तरह के अभ्यर्थी जो है आवेदन प्रस्तुत कर सकते हैं। साक्षात्कार के माध्यम से केवल यहाँ पर भर्ती की जाएगी, किसी तरह का कोई पेपर या परीक्षा जो है नहीं लिया जाएगा। बात करें पदों के विवरणों के बारे में, तो यहाँ पर अंशकालीन शिक्षकों की भर्ती निकाली गई है, जिसमें PGT शिक्षक के लिए गणित, भौतिकी, अर्थशास्त्र, राजनीति, इतिहास की भर्ती की जाएगी। वहीं TGT शिक्षकों के अंतर्गत अंग्रेजी, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, गणित, हिंदी, संस्कृत के लिए यहाँ पर भर्ती की जाएगी। वहीं prt के लिए भी यहाँ पर भर्तियां की जाएंगी। जो भी भर्ती होगी साक्षात्कार के आधार पर की जाएगी। जो भी अभ्यर्थी PGT शिक्षकों के लिए अभ्यर्थी जो है आवेदन प्रस्तुत करना चाहते हैं, उनका जो है Walk in Interview 13 फरवरी 2023 को लिया जाएगा। वहीं जो भी अभ्यर्थी TGT के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, उनका जो है साक्षात्कार 14 फरवरी को लिया जाएगा। और जो अभ्यर्थी prt शिक्षक के लिए भर्ती के लिए जो है यहाँ पर आवेदन प्रस्तुत करेंगे, उनका यहाँ पर 15 फरवरी को जो है Walk in Interview लिया जाएगा। अर्थात 13, 14 और 15 फरवरी को Walk in Interview के माध्यम से यहाँ पर चयन किया जाएगा। साथ ही साथ यहाँ पर बता दें, Nurse के लिए भी यहाँ पर भर्ती की जाएगी, खेल प्रशिक्षक की भर्ती की जाएगी, योगा प्रशिक्षक की भर्ती की जाएगी, संगीत एवं नृत्य प्रशिक्षक की भर्ती की जाएगी और कंप्यूटर अनुदेशक की भी भर्ती की जाएगी। साथ ही साथ यहाँ पर काउंसलर की भर्ती की जाएगी, विशेष शिक्षकों की भर्ती की जाएगी जो कि प्राइमरी और सीनियर प्राइमरी स्कूल के लिए भी होंगे। तो जो भी यहाँ पर भर्ती की जा रही है, इस भर्ती प्रक्रिया में शामिल होने के लिए जो है आप Walk in Interview में उपस्थित होकर के इसके लिए आवेदन प्रस्तुत कर सकते हैं। और विस्तृत जानकारी के लिए आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट करके भी जानकारी जो है हासिल कर सकते हैं। आपको हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल के लिंक मिल जाएगी, जिस पर जुड़ करके जो है आप पीडीएफ फाइल प्राप्त कर सकते हैं और विस्तृत जानकारी ले सकते हैं। वहीं बात करें क्वालिफिकेशन और मिलने वाले वेतन की प्रक्रिया के बारे में, तो कितना कितना वेतन दिया जाएगा, क्या क्या क्वालिफिकेशन मांगी गई है, उम्र सीमा क्या है, सारी डिटेल जो है हम आपको बता रहे हैं। बता दें, PGT शिक्षकों के लिए जो भी भर्ती की जाएगी, जो भी अभ्यर्थी PGT शिक्षकों के लिए जो है अभ्यर्थी आवेदन प्रस्तुत करेंगे, जैसे कि यहाँ पर विषय के बारे में जानकारी दी गई है, गणित है, भौतिक है, अर्थशास्त्र है, इतिहास है और राजनीति शास्त्र के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं।
बात करें क्वालिफिकेशन के बारे में तो बीएड की जो है डिग्री होनी चाहिए और संबंधित विषय में जो है स्नातकोत्तर की डिग्री होनी चाहिए पचास परसेंट अंकों के साथ। वहीं बात करें वेतन के बारे में तो सत्ताईस हजार पाँच सौ रुपये का प्रति माह जो है आपको यहाँ पर वेतन दिया जाएगा। जो भी अभ्यर्थी PGT शिक्षकों के लिए अप्लाई करते हैं उनको सत्ताईस हजार पाँच सौ रुपये का मासिक वेतन यहाँ पर देखने को मिलेगा। वही बात करें TGT शिक्षकों के लिए, जो कि अलग अलग विषय हैं, जैसे कि अंग्रेजी है, हिंदी है, गणित है, विज्ञान है, सामाजिक विज्ञान और संस्कृत के लिए है, तो मान्यता प्राप्त संस्थान से स्नातक की जो है आपके पास डिग्री होनी चाहिए पचास परसेंट अंकों के साथ, साथ ही साथ बीएड की भी डिग्री होनी चाहिए, तब आप इसके लिए जो है अप्लाई कर सकते हैं। छब्बीस हजार दो सौ पचास रुपये का यहाँ पर मासिक वेतन देखने को मिलेगा। वही बता दें जो भी यहाँ पर भर्ती की जा रही है तो यहाँ पर पी, PGT और TGT के लिए जो है तेरह फरवरी जो कि मंडे को जो है यहाँ पर walk in interview का जो है आयोजन किया जाएगा। इसमें उपस्थित होकर के PGT और TGT शिक्षक जो है अभ्यर्थी जो है आवेदन प्रस्तुत कर सकते हैं। वहीं prt के लिए बात करें सभी विषयों के लिए है तो यहाँ पर आपके पास टेन प्लस टू की जो है क्वालिफिकेशन होनी चाहिए पचास परसेंट अंकों के साथ। साथ ही साथ यहाँ पर बेसिक टीचर की जो है डिग्री होनी चाहिए। यहाँ पर जो बीएलएड लिखा है वो डीएलएड लिखा होना चाहिए था। डीएलएड की जो है आपके पास यहाँ पर डीएड और डीएलएड की जो है आपके पास डिग्री होनी चाहिए और तब आप इसके लिए जो है अप्लाई कर सकते हैं। इक्कीस हजार दो सौ पचास रुपये का जो है आपको यहाँ पर वेतन दिया जाएगा। और prt टीचरों की जो भी भर्ती होगी चौदह फरवरी दो हज़ार तेईस को यहाँ पर ट्यूसडे को जो है की जाएगी। वहीं बात करें अन्य जो पद निकाले गए हैं, जैसे कि Nurse के लिए जो है केवल महिला अभ्यर्थी जो है आवेदन प्रस्तुत कर सकते हैं, उसमें जो है नर्सिंग में स्नातक की डिग्री होनी चाहिए या फिर तीन वर्षीय डिप्लोमा होना चाहिए नर्सिंग के अंतर्गत, तब इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और अनुभव, जिनके पास अनुभव है उनको जो है वरीयता दी जाएगी, प्राथमिकता यहाँ पर दी जाएगी। और बात करें इनको वेतन के बारे में तो जिस दिन ये काम में जाते हैं जो है उनको यहाँ पर सात सौ पचास रुपये प्रतिदिन के हिसाब से जो है कार्य दिवस के हिसाब से यहाँ पर वेतन यहाँ पर दिया जाएगा। वही बात करें काउंसलर के लिए तो काउंसलर के मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से आपके पास एमए की जो है डिग्री होनी चाहिए या फिर एमएससी की आपके पास डिग्री होनी चाहिए। एमएससी की जो डिग्री है मनोविज्ञान के अंतर्गत होनी चाहिए, तब आप इसके लिए आवेदन प्रस्तुत कर सकते हैं। वहीं अगले नंबर की जो पद निकाली गई है प्रशिक्षक, जो कि कोच के लिए निकाली गई है, जो भी कोच होंगे जैसे क्रीड़ा कोच होंगे, नृत्य के लिए होंगे, संगीत के लिए या फिर योगा के लिए, तो इसमें बताया गया है कि विश्वविद्यालय से पचास परसेंट अंकों के साथ जो है स्नातक की डिग्री और संबंधित विषय में जो है आपके पास डिप्लोमा होना जरूरी है, तब आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसमें जो भी वेतन मिलेगी इक्कीस हजार दो सौ पचास रुपये का जो है मासिक वेतन यहाँ पर दिया जाएगा। वहीं अगले नंबर पद यहाँ पर निकाली गई है कंप्यूटर अनुदेशक की, तो इसमें बीई और बीटेक की जो है डिग्री मांगी गई है। साथ ही साथ यहाँ पर यह भी बताया गया है कि अगर आपके पास पीजीडीसीए का जो है डिग्री है तब आप इसके लिए जो है अप्लाई कर सकते हैं। तो आपके पास तीन तरह के क्वालिफिकेशन में से किसी एक क्वालिफिकेशन आपके पास होनी जरूरी है।
या तो आपके पास बीई की डिग्री होनी चाहिए या फिर बीटेक की डिग्री होनी चाहिए या फिर यहाँ पर बताया गया है पीजीडीसीए की भी डिग्री होनी चाहिए। साथ ही साथ यहाँ पर एमएससी वालों के लिए भी बताया गया है, एमएससी बीएससी अगर आपने किया हुआ है, एमसीए किया हुआ है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर चार पांच अलग अलग तरह की डिग्री बताए गए हैं, इनमें से किसी तरह की आपके पास डिग्री है तब आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। छब्बीस हज़ार दो सौ पचास रुपये का प्रतिमाह वेतन दिया जाएगा। और जो भी यहाँ पर भर्ती की जाएगी, जैसे काउंसलर है, Nurse है, प्रशिक्षक है और कंप्यूटर अनुदेशक, उसके लिए पंद्रह फरवरी वेडनेसडे को यहाँ पर Walk in Interview जो है लिए जाएंगे। बता दें जो भी अभ्यर्थी इसके लिए आवेदन प्रस्तुत करेंगे Walk in Interview के माध्यम से यहाँ पर भर्ती की जाएगी। वहीं स्पेशल एजुकेटर की जो भी भर्ती की जाएगी यहाँ सभी विषयों के लिए बताए गए हैं। तो बता दें यहाँ पर टेन प्लस टू की आपके पास क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, टेन प्लस टू की क्वालिफिकेशन प्लस यहाँ पर डीएड की भी जो है यहाँ पर बताया गया है आपके पास डीएड की भी जो है क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, तब आप इसके लिए जो है अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर तीन तरह की क्वालिफिकेशन मांगी गई है, ten plus two plus D Ed की जो है क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, तब आप इसके लिए जो है अप्लाई कर सकते हैं। स्पेशल एजुकेटर के लिए जो भी भर्ती होगी इसमें छब्बीस हज़ार दो सौ पचास रुपये का प्रतिमाह जो है यहाँ पर वेतन दिया जाएगा। पंद्रह फरवरी दो हज़ार तेईस वेडनेसडे को यहाँ पर Walk in Interview के माध्यम से जो है यहाँ पर चयन किया जाएगा। साथ ही साथ कुछ यहाँ पर अन्य दिशा निर्देश दिए गए हैं। जो भी अभ्यर्थी इस आवेदन में प्रस्तुत करना चाहते हैं, भर्ती प्रक्रिया में शामिल होना चाहते हैं, केंद्रीय विद्यालय क्रमांक एक raipur में जो है उपस्थित हो सकते हैं। साढ़े आठ बजे से लेकर के साढ़े दस बजे के बीच में जो है यहाँ पर आवेदनों का जो है पंजीयन किया जाएगा। तो आपको एक बात का ध्यान रखना है, आप जब भी इस भर्ती प्रक्रिया में शामिल होना चाहते हैं तो निर्धारित डेट पर निर्धारित समय पर पहुंच करके जो है आवेदन प्रस्तुत कर सकते हैं। यहाँ पर बता दें आप एक से ज़्यादा पदों के लिए भी जो है अप्लाई कर सकते हैं, तो आपको अलग अलग जो है यहाँ पर पंजीयन करवाना होगा। एक से ज़्यादा पदों के लिए भी आप अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पर बताया गया सभी पदों के लिए जो है कंप्यूटर में व्यावसायिक ज्ञान आवश्यक होना चाहिए, तो बेसिक नॉलेज होनी चाहिए कंप्यूटर चलाने का, तब आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ प्राथमिक और स्नातक पदों के लिए जो है टीईटी पास होना जरूरी है, तब आपको जो है यहाँ पर प्राथमिकता यहाँ पर दी जाएगी। नहीं है तो भी अप्लाई कर सकते हैं, पर जिनके पास टीसी पास की और टीईटी पास की जो है यहाँ पर सर्टिफिकेट है उनको जो है यहाँ पर ज़्यादा प्राथमिकता यहाँ पर दी जाएगी। और बात करें आयु सीमा के बारे में तो अठारह से लेकर के पैंसठ वर्ग के पैंसठ वर्ष के जो भी अभ्यर्थी हैं यहाँ पर आवेदन प्रस्तुत कर सकते हैं। विस्तृत जानकारी के लिए आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। ऑफिशियल वेबसाइट जो कि हमारे टेलीग्राम चैनल पर आपको मिल जाएगी और पीडीएफ फाइल के लिंक भी जो है आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, जहां से जुड़ करके और ज़्यादा अच्छे से आप विस्तृत जानकारी ले सकते हैं। तो ये थी जानकारी केंद्रीय विद्यालय raipur के अंतर्गत निकाली गई भर्ती प्रक्रिया के बारे में, जिसमें 18 से पैंसठ वर्ग के अभ्यर्थी जो है अप्लाई कर सकते हैं। जो भी भर्ती होगी Walk in Interview के माध्यम से की जाएगी, किसी तरह का कोई एग्जाम यहाँ पर नहीं लिया जाएगा। बता दें केंद्रीय विद्यालय क्रमांक एक जो कि raipur है, इसकी मूल जो लोकेशन है W R S colony Raipur के अंतर्गत जो है आपको उपस्थित होना होगा। यहाँ पर बता दें लगभग लगभग सात या फिर आठ यहाँ पर केंद्रीय विद्यालय हैं, तो उसमें से फर्स्ट केंद्रीय विद्यालय के अंतर्गत यहाँ पर भर्तियां की जा रही हैं। आप इस लोकेशन पर पहुंचकर निर्धारित समय में निर्धारित तिथि में पहुंच करके इस भर्ती प्रक्रिया का लाभ उठा सकते हैं।
वीडियो से जुड़ी किसी तरह के आपके कुछ प्रश्न हैं तो हमें कमेंट में जरूर बताइए। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करिए, अन्य लोगों के पास शेयर करना ना भूलिए और ऐसी ही रोजगार परक जानकारी के लिए chhattisgarh rojgar news को चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। हम आपसे मिलते हैं नई वीडियो में नई रोजगार परक जानकारी के साथ।